सलाम दोस्तों, welcome back to my channel. उम्मीद करता हूं कि आप सब बढ़िया ही होंगे। तो आज हम बात करेंगे एक Paris Corner का नया रिलीज जो आजकल बहुत ही हाइप होते जा रहे हैं, जिसका नाम है खैर पिस्ताशियो। तो ये है इसका presentation. Hundred M L eau de parfum है, प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है, पंद्रह सौ के अंदर आपको मिल जाएगा। बॉटल थोड़ा सा मिडल ईस्टर्न है ही, क्योंकि कैप जो है एकदम मिडल ईस्टर्न स्टाइल, एकदम डिज़ाइन प्लास्टिक कैप है, लेकिन थोड़ा मेटल स्टाइल में दिखता है। और बेस में स्टिकर खैर पिस्ताशियो, ये माना जाता है kayali का पिस्ताशियो नाम से एक मिडल ईस्टर्न ब्रांड है जो कि थोड़ा सा एक्सपेंसिव ही होता है, दस बारह हज़ार के आसपास उनका फ्रेग्रेंसेस होता है। ये आपको सिर्फ पंद्रह हज़ार में सॉरी पंद्रह सौ में मिल जाएगा। इस प्राइस दाम पे क्वालिटी ऑब्वियसली आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस प्राइस पॉइंट पे ये वाला बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन आपको गुरमोन टाइप fragrance पसंद होना चाहिए। जैसे इसका नाम है पिस्ताशियो, शुरुआत में आपको एक घंटे तक पिस्ता वाला सिरप जो है, जो कि इंडिया में बहुत साल पहले रूह अफ़ज़ा रोज सिरप की तरह पिस्ता सिरप भी आता था, एक कोल्ड ड्रिंक जो अगर आप इंडिया लखनऊ वगैरह में रहते हैं, हैदराबाद वगैरह में रहते हैं, तो ये बहुत ही कॉमन सा था। आजकल उतना दिखता नहीं है क्योंकि आउट ऑफ ट्रेंड हुआ रहेगा, पता नहीं, लेकिन पंद्रह बीस साल पहले वो एक कॉमन ड्रिंक होता था, हर किसी के घर में वो रहता था, खास करके मेरे फैमिली में तो रहता ही था। पता नहीं आप ट्राई किए कि नहीं। पिस्ता सिरप ग्रीन कलर का सिरप होता है, दूध में मिला के उसको पीते हैं। तो पहला एक घंटा आपको उसी का याद दिलाएगा, एकदम गुरमोंडिश है और एकदम एडिबल टाइप ही लगता है। लेकिन मुझे वो थोड़ा सा आर्टिफिशियल लगता है, क्योंकि जब आप उसको ओरिजिनल यानी कि असली पिस्ता से अगर कंपेयर करते हैं तो ये वाला थोड़ा ज़्यादा स्वीट लगेगा, वेनिला के साथ और भी ज़्यादा स्वीट लगता है। तो पर्सनल टेस्ट के हिसाब से मैं इसको लगाना पसंद नहीं करूँगा, लेकिन ये टाइप का fragrance आमतौर पर बहुत ही क्राउड प्लीजिंग होता है, बहुत लोगों को पसंद आता है। हवा में जब फैल के आता है ये बहुत ही अपीलिंग लगता है। तो मास प्लीज़र ज़रूर कहूँगा। तो अगर आपको mass pleasing winter type fragrance पसंद है, पार्टी टाइप, इवनिंग आउटिंग्स दोस्तों के साथ, उस मोमेंट्स के लिए ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। पिस्ता और वेनिला के साथ मिड में आपको एक घंटे के बाद वो मार्शमेलो वाला जो smell है उसी का याद दिलाएगा। मुझे पर्सनली मार्शमेलो का smell पसंद नहीं है, शायद इसलिए मुझे ये उतना मज़ा नहीं आता है। तो मार्शमेलो का अगर खुशबू पसंद है आपको तो ये वाला आपको बहुत ही मज़ेदार लगेगा। उसके साथ लेट ड्राई राउंड में आपको टोंका और सीडरवुड का भी महसूस होगा। तो ओवरऑल बहुत ही बढ़िया fragrance है, क्राउड प्लीजिंग है, परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है। दो घंटे तक इसका प्रोजेक्शन रहता है और सात से आठ घंटे तक इसका लास्टिंग भी टिकता है।
तो ये हुआ खैर पिस्ताशियो, खास करके मैं विंटर के लिए ही सजेस्ट करूंगा क्योंकि ये टाइप का sweet gourmand fragrance summers day time के लिए बिल्कुल बिल्कुल सूट नहीं करेगा, क्योंकि बहुत ही ओवर स्वीट या फिर ओवर स्ट्रॉन्ग भी बन सकता है और पसीना जब निकलेगा ये और भी खट्टा बनता जाएगा तो ये मज़ा नहीं आएगा। तो सिर्फ कूलर एनवायरनमेंट एसी सेटअप में यूज़ कीजिए, तभी आपको इसका असली मज़ा महसूस होगा। तो चलिए ये हुआ खैर पिस्ता पिस्ताशियो का रिव्यू Paris Corner की तरफ से। तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।